Hello guys, tarot with mother universe में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, अपने ऑरा को पॉजिटिव किए हुए होंगे। गाइस, आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं उसका टॉपिक है इस नवरात्रा में माँ दुर्गा आपको क्या आशीर्वाद दे रहे हैं और आपकी कौन सी कामना को पूरा कर रहे हैं। ये एक general reading है गाइस, हो सकता है आपके साथ resonate करे ना करे, जो बात आपकी condition के अनुसार आपको resonate करती है उसे प्लीज़ रख लीजिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। तो देखते हैं इस नवरात्रा में माँ दुर्गा आपको क्या आशीर्वाद दे रहे हैं, आपको क्या गाइडेंस दे रहे हैं और आपकी कौन सी कामना को पूरा कर रहे हैं। द स्टार, ओके, पहला कार्ड ही द स्टार का आया है जो यही कहता है, एक विश फुलफिलमेंट की बात कहता है, ठीक है। और हमारा टॉपिक भी यही है कि नवरात्रा में माँ आपकी कौन सी कामना को पूरा कर रहे हैं। तो डेफिनेटली गाइस कह सकते हैं कि माँ के आशीर्वाद से, माँ दुर्गा के आशीर्वाद से आपका कोई काम ज़रूर बनेगा या कोई विश है आपकी वो पूरी डेफिनेटली होगी गाइस, डेफिनेटली होगी। और ये जो भी विश है ना, ये पूरी होने के साथ साथ आपके रेस्पेक्ट में, आपके मान सम्मान में वृद्धि की बात भी कर रही है। कहीं ना कहीं मैं कह सकती हूँ गाइस कि आपके मान सम्मान में बरकत होते हुए या कुछ अच्छा आपकी लाइफ में ऐसा होते हुए जहाँ पर आपकी पहचान बने, जहाँ पर आपका नाम बने, कुछ ऐसा हो सकता है। या अभी आपका कोई काम है तो उसमें सक्सेस आपको इतनी मिल सकती है जिससे आपका खुद का कहते हैं ना कि एक नाम बन जाना, आपकी पहचान बन जाना, हम्म, आपके नाम से लोग आपको जानने लगे। शायद यही ख्वाहिश आपकी रही होगी या ये कोई सपना है आपका कि मैं अपनी लाइफ में कोई ऐसा काम करना चाहता हूँ जिससे, या कोई ऐसा काम करना चाहती हूँ जिससे मेरे मेरी पहचान बने, लोग मुझे मेरे नाम से जाने। तो ये अगर सपना भी है ना गाइस, तो इसका कहते हैं ना, इसकी नींव रख लेना, वो आप नवरात्रा में करोगे वही काम जिससे आपको लाइफ में सक्सेस मिले, एक फेम मिले, है ना। तो ये चीज़ हो सकती है। दूसरा मैं ये कह सकती हूँ गाइस कि ये एक ही कार्ड इस बात के बारे में भी बताता है कि अगर आपकी इमेज को लेकर कहीं कोई गलतफहमी क्रिएट हुई है या फिर आ, या लोगों के सामने आ, आपको गलत समझा जाता है या जज किया जाता है, गलत जज किया जाता है, तो कहीं ना कहीं आपको लेकर लोगों की जो नज़रिया है वो कहीं ना कहीं चेंज होता हुआ नज़र आ रहा है। मतलब जो एक भीड़ कह सकते हैं ना कि आपके विपरीत खड़ी थी, वो कहीं ना कहीं आपके पक्ष में खड़ी होती हुई नज़र आ रही है। मतलब लोगों का नज़रिया जो है ना आपके लिए बदलता हुआ नज़र आ रहा है। अभी आप देखना नवरात्रा के बाद से कि जो लोग आपके बारे में गलत चर्चाएं कर रहे थे ना, अब वो लोग गलत चर्चाएं नहीं करेंगे। कहीं ना कहीं आपके बारे में प्रशंसा जो है वो लोगों से आपको सुनने को मिलेगी, तारीफ़ें आप बहुत बटोरने वाले हो, है ना। तो ये कार्ड ये भी कहता है। और इसके अलावा ये कार्ड ये भी कह रहा है, जैसा बताया कि कोई काम अगर आपका नहीं बन रहा था, पहला ही कार्ड ये कहता है कि वो काम आपका बनेगा और डेफिनेटली बनेगा, इस नवरात्रा में बनेगा, ठीक है। और अगर कोई काम स्टार्ट करना चाहते हो, कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो और उसके बारे में सोच रहे हो कि क्या मैं नवरात्रा में स्टार्ट कर लूँ क्या, ठीक है। या कभी-कभी ऐसा होता है कि हम ज़मीन लेकर रख देते हैं और हम सोचते हैं कि हम बाद में कोई शुभ दिन में या कोई शुभ उत्सव होता है ना, तब हम इस काम को शुरू करवाएं, मकान बनाना, घर बनवाना शुरू करवाएं। तो यहाँ पर उसकी संभावना भी लग रही है गाइस कि हाँ बिल्कुल आप ये काम करो, आप स्टार्ट करो वो काम, वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, शुभ रहेगा, ठीक है ना। तो कोई विश तो डेफिनेटली पूरी हो रही है आपके इस नवरात्रा में, ठीक है ना। माँ दुर्गा का आशीर्वाद आप पर बहुत है। और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि काफ़ी सारे व्यूवर्स ऐसे हैं जो माँ के भक्त हैं, माँ की आराधना बहुत ज़्यादा करते हैं और नवरात्रा में तो बहुत ज़्यादा, है ना। मतलब बहुत से लोग होते हैं जो फास्ट करते हैं और कन्याओं के लिए भी बहुत कुछ करते हैं। तो ये आपके लिए कहा जा रहा है कि पहले भी आपने ये काम किया ना, तो ये कहीं ना कहीं आ, माता को बहुत प्रसन्न किया है ये काम, ठीक है ना। और ये अभी भी करना, आगे भी करना, कंटिन्यू रखना, ये आपके लिए बहुत अच्छा है, बहुत शुभ है, ठीक है ना जी। ओके, एट ऑफ स्वॉर्ड्स। माँ आपको यही कहना चाहते हैं कि ये वाले जो तकलीफ़ में आप हो ना, जहाँ पर आपको बहुत बंधा हुआ सा लगता है या बहुत ब्लैक मैजिक जैसी या फिर नेगेटिविटी आपको बहुत लगती है, आपकी हेल्थ का इशू भी बहुत रहता है और एक ये कह सकते हैं कि दिमाग उलझा हुआ होना केवल नेगेटिविटी से, केवल नेगेटिविटी से, जो मैंने अभी भी कहा कि ब्लैक मैजिक जैसा भी आपको लगता है, थोड़ा अलग आपको अपनी लाइफ में किसी चीज़ का प्रभाव नकारात्मकता का वो लगता है, तो उस बारे में भी माता आपको यही कह रहे हैं कि उनके होते हुए आपको किसी बात की चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं। हाँ, कोई ब्लैक मैजिक से या फिर अपनी नकारात्मकता से आपको किसी काम में रोक सकता है, लेकिन आपको बांध नहीं सकता। ये सिर्फ आपकी नेगेटिविटी है जो हाँ, दूसरे लोगों की गतिविधियों को अपने पर हावी कर रही है। आपका सुरक्षा कवच तो माँ ने पहले ही बना दिया है, फिर आपको किस बात की चिंता। कोई आपको छू भी नहीं सकती नेगेटिविटी, कोई आपका बाल भी बांका नहीं कर सकती। माँ ने आपकी सुरक्षा कवच की व्यवस्था पहले से कर रखी है। ये तलवारें देखो आस-पास में है, लेकिन इस बंदे का, इस बच्चे का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती। ये बच्चे को बीच में खड़ा भरले कर दिया है परिस्थितियों ने, ठीक है। लेकिन ये जो बंधा हुआ सा आपको लग रहा है ना, ये सिर्फ इस बच्चे की जो है आ, क्या कह सकते हैं, कल्पना है। तो माँ क्या कह रहे हैं कि इस नकारात्मकता से खुद को निकालने की कोशिश करो। ये आपके दिमाग की कह सकते हैं कि उपज है, इस उपज से बाहर आओ आप, ठीक है ना। क्योंकि यहाँ पर माँ की प्रोटेक्शन आपको भरपूर है, उनका आशीर्वाद आप पर भरपूर है, तो इस चीज़ की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं। और जो भी नेगेटिविटी है, जो आपको लगता है कि नहीं है, बिल्कुल है, हम महसूस कर रहे हैं, ठीक है, तो माँ आपको यही कह रहे हैं कि उस सारी नकारात्मकता से आपको निकाल दिया जाएगा। आप निश्चिंत रहो, निश्चिंत रहो, ठीक है। आप बस उस बात पर ध्यान रखो कि आपकी कोई विश पूरी होने वाली है। अगर विश ये है कि इस कि नकारात्मकताओं से हमें निजात मिल जाए, क्योंकि नकारात्मकता क्या होती है कि काम में रोड़े डालती है, बाधाएं बनती है, ठीक है। और वो अगर नकारात्मकता ही लाइफ से निकल जाए तो लाइफ आसान हो जाएगी, और ये काफ़ी हद तक सत्य भी बात है गाइस। तो यहाँ माँ आपको यही कह रहे हैं, दुर्गा माँ आपको यही कह रहे हैं कि आपकी जो भी प्रार्थना की हुई है ना, वो प्रार्थनाएं कभी खाली नहीं जाएगी। हम्म? आपने कई बार प्रार्थना की होगी कि ब्लैक मैजिक से छुटकारा दिलाओ माँ, हमारी मदद करो। लोगों ने हमारी हेल्थ पर इफ़ेक्ट डाला है, कामकाज पर इफ़ेक्ट डाला है, रिश्तों पर इफ़ेक्ट डाला है, तो उन सब में सुधार करो, है ना। तो यहाँ पर माँ आपको यही कह रहे हैं कि उन सब में सुधार होगा बच्चा, बिल्कुल चिंता मत करो। ये जो भी जाल बनाए हुए हैं ना, उन सबसे आपको छुटकारा दिलाया जाएगा। देखो यहाँ पर पीछे एक मंदिर की भी आकृति नज़र आ रही है, है ना, इमेज नज़र आ रही है। तो ये यही कह रहे हैं कि माँ है ध्यान रखने वाले, आपको बेफिक्र रहना है, कोई भी नकारात्मकता आप पर कभी भी हावी नहीं हो सकती अगर माँ का आशीर्वाद आप पर है, ठीक है। तो बस निश्चिंत रहो, अपनी लाइफ में उन पर ट्रस्ट रखो, है ना। और जो प्रार्थना करते हो, पूजा आराधना करते हो आप उनकी, वो किया करो, उनसे वो बहुत प्रसन्न है आपसे। मतलब काफ़ी सारे व्यूवर्स ऐसे होते हैं जो वाकई में इतने भक्त होते हैं कि उनका हवन करना और फास्ट में एकदम कहते हैं ना कि पूर्ण श्रद्धा होना, जहाँ पर मन से एक भी कहता है ना कि गलती नहीं होना, चूक नहीं होना, माँ को प्रसन्न के, करने के लिए, है ना, तो वो इतने निस्वार्थ भाव से और इतनी श्रद्धा से अगर कोई आराधना करते हैं, पूजा करते हैं ना, वो माँ तक पहुँचती है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बड़ी कठोर तपस्या, जैसे कहता है ना कि नौ दिन तक का भी फास्ट करते हैं। अब देखो इतनी सच्ची श्रद्धा रखकर आप माता के लिए कुछ कर रहे हो, उनको प्रसन्न करने के लिए कर रहे हो, तो डेफिनेटली वो आपकी मदद क्यों ना करे, है ना। आप, मुझे ऐसा लगता है कि लड़कियों के लिए, छोटी बच्चियों के लिए भी कुछ करते हो तो वो भी कहीं ना कहीं उनको प्रसन्न कर, आप जितना भी कर रहे हो ना अपने श्रद्धा के अनुसार, वो माता को प्रसन्न करने वाला है। हम्म, वो माता को प्रसन्न करने वाला है। ये देखो माँ यही कह रहे हैं कि अभी आप अपने पैसों को लेकर थोड़े दिक्कत में हो, फाइनेंशियल ग्रोथ आप चाहते हो और आपने अपने फाइनेंशियल ग्रोथ करने के लिए कई सारे तरीके अपनाए हैं, लेकिन फिर भी एक जितना लेवल यहाँ पर एक हाई लेवल की इच्छा को बताया जा रहा है, है ना। यहाँ पर कम इच्छा को नहीं बताया जा रहा है कि एक हाई लेवल की इच्छा है कि हमें स्टेबिलिटी चाहिए, हमें अपनी लाइफ में सारी सुविधाएं चाहिए। यहाँ पर नॉर्मल कहता है ना कि जीविकोपार्जन करने के लिए उतनी किसी की कामना नहीं है, यहाँ पर किसी की कामना है मुझे बहुत कुछ करना है अपनी लाइफ में, अपने लिए भी और लोगों के लिए भी। पहले मैं अपने लिए करना चाहता हूँ, अपनी फैमिली के लिए करना चाहता हूँ, फिर बाद में मैं और लोगों के लिए भी करूँ। तो इच्छा और कहते हैं ना नियत तो साफ ही है गाइस, ठीक है। और माँ यही कह रहे हैं कि अभी अगर दिमाग में कोई आता है काम करने का, कोई बिजनेस स्टार्ट करने का, कोई भी डील साइन करने का, कुछ भी अच्छा करने का, उसके लिए शुभ दिन का वेट कर रहे थे ना, तो वो शुभ दिन नवरात्रा में आपके लिए होंगे। आप कभी भी नवरात्रा में अपना कोई काम स्टार्ट करो, उसमें सक्सेस मिलेगी, उस काम में कोई बाधक नहीं बनेगा या कोई भी आपके काम में रोड़ा डालने की कोशिश नहीं करेगा। अगर कोई कोशिशें करता है तो उनको करने दो, उनका कोई बुरा प्रभाव आपकी लाइफ पर, आपके काम पर, आपके पैसों पर नहीं पड़ेगा। यहाँ पर फाइनेंशियल तौर पर कहते हैं ना कि आपकी लाइफ में एक सक्सेस का आना या पैसे का रास्ता आपकी लाइफ में बनना, आपकी ओर बनना, ये हो रहा है। जहाँ पैसा टिकता नहीं था ना, आपके हाथ से निकलता जाता था, वहाँ पैसा आपके हाथ में टिकना शुरू होगा देखना। यहाँ पर पता है क्या लग रहा है कि जितनी कमाई होती है ना, उससे ज़्यादा तो खर्च निकल जाता है। अब ये एक महीना हो, दो महीना हो, तो ये तो चलता है, नॉर्मल सी बात है कि ये तो चलता है, लेकिन आ, हर बार अगर ये चीज़ हो ना तो एक भविष्य की चिंता बन जाती है। तो यहाँ कहीं ना कहीं माँ आपकी इस चिंता को दूर करने वाले हैं कि आपका पैसा जो हेल्थ पर उड़ेला जा रहा था ना, वो रुकेगा। मतलब इसका मतलब क्या है, देखो एक मैसेज में दो मैसेज आ रहे हैं कि कहीं ना कहीं आपकी हेल्थ को सुधार दिया जाएगा, आपको स्वस्थ रखा जाएगा, जिससे आपका जो पैसा बीमारी पर निकलता था ना, वो बीमारी पर नहीं निकलेगा और वो आपके लिए अच्छे से स्टोर होगा। यानी एक कहता है ना कि बांध का बनना पैसे को रोकने के लिए, ठीक है, अब पैसा टिकेगा, ये कहने का मतलब है, ठीक है ना। तभी तो देखो गाइज, जब स्टेबिलिटी आते हैं ना तो नेम फेम भी साथ में लेकर आती है। तो एक तो कहते हैं ना कि पैसों का रुकना, बचत होना और साथ में काम का भी अच्छा चलना, हम्म, तो प्लस प्लस होता जा रहा है आपकी लाइफ में, पॉजिटिविटी पॉजिटिविटी होती जा रही है, ठीक है ना। पेज ऑफ स्वॉर्ड्स, अब गुस्सा आपको बिल्कुल नहीं रहेगा गाइस, आपका सारा गुस्सा जो है ना माँ ने पूरा दूर कर दिया है। मैंने बताया ना कि यहाँ पर माँ आपकी लाइफ के सारी नकारात्मकता को निकाल रहे हैं। माता का काम ही यही होता है गाइस कि बच्चे को शांत करना, और यहाँ नवरात्रा में माता ने मतलब ठान लिया है कि मेरे किसी बच्चे को शांत करना है, उनकी लाइफ से सारी नकारात्मकता को निकाल कर, पहले उनके गुस्से को निकाल कर। गुस्से को कैसे निकाला जाएगा? उस बच्चे की इच्छा की पूर्ति करके।
अब जब बच्चा खुश हो जाएगा ना तो अपने आप चेहरे पर मुस्कुराहट आएगी। <laughs> खुश हो जाएगा बच्चा और माँ को बहुत धन्यवाद करेगा कि माँ ने वाकई में मेरी पीड़ा को हर लिया। हो सकता है देखो अभी जैसे ये पीड़ा को हर लिया ये शब्द अचानक से मेरे मुंह से आया तो डेफिनेटली मुझे ऐसा भी लगता है कोई प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी हो जाएगा आपका। हम्म, या कोई विश ऐसी मांग रखी है, कोई मुराद ऐसी मांग रखी है कि मेरी ये मुराद पूरी हो तो आपके दर्शन को आऊँ, तो ये भी हो सकता है, है ना। मतलब एक बात कहूँ गाइस कि यहाँ पर आपका समय जो है ना, ये मैं कह सकती हूँ कि आपकी ओर मुड़ता हुआ आ रहा है। अब क्या है, सच कहूँ कि काफ़ी सारे व्यूअर्स ऐसे हैं गाइस जिन्होंने अपनी लाइफ की एक बहुत भयंकर तरीके की सिचुएशन को देखा है, तो उनको अगर कोई तसल्ली में भी कहे ना कि आपका समय अच्छा आने वाला है तो उनको ट्रस्ट नहीं होता। उनको लगता है कि पॉसिबल ही नहीं है, बिल्कुल उनको ऐसे ही लगेगा कि पॉसिबल ही नहीं है। इम्पॉसिबल कब पॉसिबल में बदल जाए ये कोई नहीं कह सकता। कहाँ ये वाला एट ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी और कहाँ पर ये द स्टार की एनर्जी। हम्म, यही जो आपकी नकारात्मकता है ना कि नहीं हो सकता लाइफ में, ये माता आपकी सोच को बदल कर आपको बताएंगे कि कैसे नहीं बदल सकता। माँ के लिए सब कुछ संभव है, ठीक है, बच्चे को पता नहीं है लेकिन माँ के लिए सब कुछ संभव है, ठीक है ना। द एम्प्रेस, देखो <laughs> आपको वापस से द एम्प्रेस की एनर्जी में लाया जाएगा। आप देखो मेरे मुंह से क्या आया कि वापस से आपको एम्प्रेस की एनर्जी में लाया जाएगा, यानी पहले आप एम्प्रेस वाली एनर्जी में थे, ठीक है, लेकिन परिस्थितियां बनी, जो ये कार्ड बताता है कि आपकी लाइफ की परिस्थितियां बनी जहाँ पर ये इमेज की बात करता है और यहाँ पर कहा जा रहा है कि शायद इमेज पर कोई इफेक्ट आया जिसकी वजह से आप आप में गुस्सा भर गया। गुस्सा तो बहुत भरा हुआ है गाइस आप में, लेकिन उस गुस्से को कहता है ना, माँ आपको कहता है ना प्रस्फुटित नहीं होने देंगे, क्योंकि ये गुस्सा अगर प्रस्फुटित हुआ तो ये नेगेटिविटी में बदलेगा, ट्रांसफ़र उसमें होगा। लेकिन माँ आपका ये ट्रांसफॉर्मेशन नहीं चाहते कि ये आपकी नकारात्मकता एक गुस्से में बदलकर सामने आए, ये आपके लिए बुरा इफेक्ट कर जाएगी। तो यहाँ पर आपको शांत करके, कैसे शांत करके कि आपकी कोई विश को पूरा करके आपको इस एनर्जी से, एट ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी से द एम्प्रेस की एनर्जी में लेकर आया जाएगा, आपकी इच्छा की पूर्ति करके। तब आपको लगेगा कि चलो, मतलब तब जो है ना सच्ची में रियल में आपकी ये गुस्सा बिल्कुल शांत हो जाएगा कि अब चलो लाइफ में ठीक है, है ना, बदलाव आपके लिए आ रहे हैं। क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि कुछ व्यूअर्स के दिमाग में बदले लेने की भावना या फिर एक गुस्से का लेवल जब बढ़ जाता है ना, तब भी बंदा सोचता है कि मुझे भी वैसा ही वैसा करना है जिन्होंने जिस जैसा मेरे साथ किया था।
और माँ आपको रोकना चाहते हैं कि ये कर्मा जो है ना अपने में ऐड मत करो, वो आपके साथ न्याय करने वाले हैं और उनका न्याय जो होगा ना आपकी सोच से कहीं बढ़कर होगा, ठीक है। तो आपको इस मामले में हस्तक्षेप नहीं करना है, आपको रोका जा रहा है अगर बदले के भाव आप में आते हैं तो यहाँ माँ आप माँ कह रहे हैं आपको कि आपकी लाइफ में बदलाव आएंगे, आप बदले का भाव मत रखना, ठीक है। जो जस्टिस है जैसा आपने सोचा है उससे कहीं ज़्यादा तरीके से, अच्छे तरीके से आपके साथ जस्टिस होगा। आप इस इस बात से या यही नेगेटिविटी दिमाग में आ रही है ना, इससे ध्यान हटाना अपना, ये आपके लिए गाइडेंस है, ठीक है ना। यहाँ पर खुश रहना है, खुश रहना है, खुश रहना है, ठीक है ना। एम्प्रेस वाली एनर्जी में वापस आ रहे हो गाइस, ये समझने की कोशिश करो। ये एम्प्रेस वाली एनर्जी में आने का सेंस क्या है पता है? इस नेगेटिविटी से निकाल कर एम्प्रेस वाली एनर्जी में आना कि आपको उस ओहदे पर पहुंचा देना जहां पर सब आपकी रेस्पेक्ट करें। जो मैं कह रही हूँ ना कि कोई हो सकता है काम आपका बन जाए या कोई सक्सेस आपको मिले, सफलता आपको मिले, जहां पर आपको एक उन्हीं लोगों से प्रशंसाएं सुनने को मिलेगी जो एक समय में आपकी बुराई किया करते थे, जो एक समय में ये कहते थे कि इनसे कुछ नहीं होगा या फिर ये किसी काम के नहीं हैं या फिर कहीं ना कहीं आपको डाउन में लेने की कोशिश करना, आपके कॉन्फिडेंस को तोड़ने की कोशिश की थी ना, अब वो आपका ये रूपांतरण देखेंगे, ये ट्रांसफॉर्मेशन देखेंगे कि माँ ने आपकी लाइफ में क्या चमत्कार कर दिया, क्या मिरेकल कर दिया, है ना। और आप में नेक भाव बहुत है, आप दयालु प्रवृत्ति के बहुत हो, तो ये चीज़ें भी कहीं ना कहीं माँ को बहुत प्रसन्न करती है। और एक और चीज़ गाइस कि आप में एक हीलिंग करने वाली क्षमता है, ये आप अपने प्यार से करते हो लोगों को हील। जैसे कोई भी दुखी इंसान होगा ना, आपकी आपकी सिचुएशन क्या है या आपका व्यवहार क्या है पता है कि खुद अगर दिल में दुख है आपके, तकलीफ है, लेकिन अगर कोई सामने से कोई और बंदा दुखी दिख जाए ना आपको, आप अपने आंसू को भूल कर, अपनी तकलीफ को भूल कर पहले उनको संभालने की कोशिश करते हो। ये कार्ड इतना क्लियर बताता है, मतलब इतना दयालु भाव किसी में होना, हम्म, कि एक बार तकलीफ को किसी के दूर करना, उनको खुश करने की कोशिश करना, ये चीज़ आप करते हो। आप औरों के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हो, आप सेल्फिश बिल्कुल नहीं हो, लेकिन सेल्फिश का ठप्पा आप पर लगा है, आप पर लालच बहुत ज़्यादा करने का ठप्पा भी लगा होगा। बट कोई नहीं गाइस, ये समय जो है ना, ये आपकी लाइफ से ये सारे जो कहते हैं ना कि इसे बुरे सर्टिफिकेट आपको मिले हैं ना, वो सारे सर्टिफिकेट अपने आप जिन लोगों ने दिए थे वो लोग खुद लेकर जाएंगे। आपको कुछ भी नहीं करना, आपको तो वहीं पर बैठा रहना है जहाँ पर आप बैठे थे। हम्म, और जहाँ पर लोगों ने आपको कहकर फ्री हो गए थे, रवाना हो गए थे, अब वहीं लोग आकर वहीं सर्टिफिकेट वापस लेकर जा रहे हैं।
अपने को कुछ भी नहीं करना। ये कहता ना कि अगर इंसान बंदा सच्चा हो ना तो उनको अपनी गवाही देने की आवश्यकता नहीं होती कि वो कितने सच्चे हैं, कितने नेक हैं। समय अपने आप उनको उनकी गवाही दे देता है। यहाँ पर समय आपके साथ है, वो घूम कर आया है, ठीक है ना, और अब आपके पक्ष में है। और आप कितने निर्दोष हो, कितने बेगुनाह हो, या आपकी इमेज रियल में क्या है, ये अब लोगों के सामने आएगी। तभी आपको रेस्पेक्ट मिलेगी ना, मान सम्मान मिलेगा। और अब उस पर फिर से कहता है ना, कोई चोट नहीं पड़ेगी, ठीक है ना। ग्रोथ तो खूब होगी गाइस, देखना आपकी रेस्पेक्ट दिन प्रतिदिन बढ़ती जाएगी। निश्चिंत रहना गाइस, आप बिल्कुल भी चिंता मत करना, ठीक है। यहाँ पर एक और बात समझ में आ रही है कि अगर आ, कुछ व्यूअर्स के साथ उनके बच्चों ने उनके साथ गलत व्यवहार किया है ना, तो उनको उनकी गलती का एहसास होगा। कहीं ना कहीं उनके मन में जो है ना ये बीज डाला जाएगा माता की ओर से कि वो कितने गलत है, वो कितना गलत व्यवहार कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ये इस मारे इस मामले में भी आपको कहा जा रहा है कि निश्चिंत रहना, मन में आप किसी तरीके का गुस्सा नहीं पालना और अपने को किसी को भी कुछ नहीं कहना कि उन्होंने मेरे साथ किया, क्या किया है, क्या नहीं किया, या उनके बारे में गलत बोलना, ऐसा कुछ भी नहीं करना, ठीक है ना। आप खुश रहो, खुद ब खुद आकर आ, कह सकते हैं कि आपसे माफ़ी मांगेंगे या फिर अपनी गलती का एहसास उनको होगा, ठीक है ना। ये तो चीज़ है। Five of wands, six of pentacles, the magician. Okay, देखो दो दो कार्ड आए हैं इच्छा की पूर्ति होने के बारे में। Seven of swords, okay, ace of cups, वाह वेरी गुड, नाइस। स्ट्रेंथ, बिल्कुल माँ के भगत होना तो स्ट्रेंथ तो आना तो लाजमी है, ठीक है ना। और ये देखो माँ यही कह रहे हैं कि ये डेथ वाला मोमेंट आपकी लाइफ में आया था ना, ये इसके बाद से आपकी इंट्यूशन बहुत तेज होने लगी है, लेकिन इस इंट्यूशन पर नेगेटिविटी का प्रभाव पड़ रहा है। अगर ये नेगेटिविटी हट जाए ना, हम्म, और ये नेगेटिविटी हट जाएगी ना, फिर देखना आपकी इंट्यूशन इतना काम करेगी। द मैजिशियन की एनर्जी के साथ ये कहा जा रहा है कि जो भी इच्छा को आप मैनिफेस्ट करोगे ना, वो फल जाएगी, वो फल जाएगी। और माँ आपके साथ जस्टिस लेकर आ रहे हैं। माँ आपको कह रहे हैं बच्चा कोई भी तकलीफ में मत रहो, अपनी नींदों को ख़राब मत करो। अब आपको चैन से सोने का और अपनी लाइफ में चैन से जीने का हक आपको मिल चुका है, वो पहले भी था, ठीक है। आपको चैन से जीना है, खुश रहना है। आपके साथ क्या जस्टिस होता है वो देखना आप।
अब आपकी लाइफ में आप जियोगे, आप खुश रहोगे, हर पल को एंजॉय करोगे, ठीक है ना। कुछ जस्टिस आपकी लाइफ में ऐसे होंगे जो बहुत कुछ हिडन चल रहा था आपकी लाइफ में, उन चीज़ों को हो सकता है कि आपके सामने लाया जाएगा, या कुछ बुरी चीज़ें जो आपके पीठ के पीछे चल रही थी जो आपको पता नहीं था, उन मामलों में भी आपके साथ जस्टिस होगा। आपके साथ जस्टिस बहुत शानदार होने वाला है गाइस। और ये जो दिमाग में चलता है ना कि डेथ वाला मोमेंट, ये आपकी लाइफ से निकल चुका है। कितनी बार मैंने कहा है और मैं फिर कहूँगी, क्योंकि ये मैसेज बहुत अच्छा है मेरे योद्धा के लिए, है ना। यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि द मैजिशियन की एनर्जी में आप हो, जहाँ पर माँ आपको यही कह रहा है कि कोई भी इच्छा आपकी है वो इच्छा फलीभूत होगी, होगी और डेफिनेटली होगी, और ये इच्छा आपकी लाइफ में एक नई शुरुआत को लेकर आएगी, ठीक है। अटके हुए मत रहना, क्योंकि यहाँ पर आपने बहुत साहस दिखाया गाइस, बहुत हिम्मत दिखाई है। हम्म? अब ये इतना बड़ा जस्टिस आपके साथ क्यों हो रहा है? अब देखो ये जस्टिस में थोड़ा टाइम लगा, थोड़ा नहीं थोड़ा ज़्यादा टाइम लगा। मुझे यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि नाइन की एनर्जी आ रही है, पता नहीं नौ महीने कह सकते हैं, नौ साल कह सकते हैं। हम्म, जैसा कि मैंने कई बार कहा है गाइस कि ये जो साल है ना, यहाँ पर इस साल में आप देखना कि आपकी पुरानी से पुरानी इच्छाओं की पूर्ति होगी, या पुराना सा पुराना कोई सपना है आपका वो भी सच इस साल में होगा, डेफिनेटली होगा गाइस। ये साल जो है ना बहुत बड़े परिवर्तन को ही लेकर आएगा, छोटे परिवर्तन है ही नहीं इस साल में, ठीक है। इंट्यूशन जिन लोगों की बहुत कमज़ोर है, जो मेडिटेशन करते, स्पिरिचुअल है, या उनको महसूस होता है कि भाई थोड़ी थोड़ी इंट्यूशन तो मुझे होती है, लेकिन एकदम क्लियर वे में कहूँ ना कि बिल्कुल मुझे आभास हो जाना, तो वैसी इंट्यूशन हो तो कितना अच्छा रहे, मैं अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन खुद कर पाऊँ, या मुझे पहले से आभास हो जाए तो मैं किसी काम को करने से रोक लूँ खुद को, तो ऐसी इंट्यूशन आपकी प्रबल होगी, ठीक है। और दूसरी बात कि चाहे कितना भी समय लग गया आपके साथ जस्टिस होने में, लेकिन अब देखना आपको जस्टिस देखने को मिलेगा और ये तय है, ठीक है ना। तो ये चीज़ भी है। एक आपके लिए गाइडेंस आई है कि आप बहुत अच्छे कर्म कर रहे हो गाइस, बहुत अच्छे कर्म कर रहे हो, और कहीं ना कहीं माता ने आपको इतनी स्ट्रेंथ दे दी है, इतनी समझ दे दी है कि सही इंसान कौन है, गलत इंसान कौन है, इसका भेद आप बहुत अच्छे से कर पा रहे हो, ठीक है। और दूसरा ये कि जो आप अच्छे कर्म कर रहे हो ना, उनको आपको कंटिन्यू रखना है। लेकिन साथ में एक चीज़ मैं कहूँगी कि अगर आ, अगर जैसे कभी-कभी ऐसा होता है ना कि कुछ लोग जैसे दान करने जाते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर वो क्या करते हैं कि थोड़ा ऊपर से कि मतलब कोई मुझे टच ना कर ले, मेरे हाथ को छू ना ले। तो एक ये समझना मैं क्या कहना चाहती हूँ, ये बहुत से लोगों के साथ होता है कि कोई मुझे टच ना कर ले, है ना, आ, तो वो क्या करते हैं ऊपर से देने की कोशिश करते हैं। वो कहीं ना कहीं अपमान वाली बात हो जाती है गाइस। यहाँ पर मुझे एक बात, जैसे ये कार्ड मैंने हाथ में लिया ना, हाथ में लेते ही मुझे एक चीज़ का आभास हुआ कि कुछ व्यूअर शायद ऐसी गलती कर रहे हैं। अगर आप कोई दान करने जा रहे हो, कोई खाना किसी तक पहुँचा रहे हो, कोई मदद पहुँचा रहे हो ना, तो वहाँ पर ये चीज़ मत करो। ये कहीं ना कहीं सच में ये कहता ना कि किसी के लिए अच्छी बात नहीं है गाइस। ये हम अच्छा कर, कर्मा करके बुरा कर्म भी अपने साथ लेकर आ जाते हैं। तो ये गलती मत करो, सब इंसान एक जैसे हैं, है ना। और माँ अपने बच्चों में कभी भेदभाव नहीं करती, कोई छूत अछूत नहीं होता, है ना। तो अगर आपके साथ ये चीज़ चल रही है ना, तो इसमें सुधार करने की आवश्यकता है। माता यही कह रहे हैं कि अच्छे कर्म इतने सारे कर रहे हो, इतने प्यारे बच्चे हो, तो ये गलती मत करो, ये अच्छा नहीं लगता, है ना। तो थोड़ा इसका ध्यान रखना, ठीक है ना जी। और मैं कुछ कार्ड्स देखूं कि माता आपको क्या आशीर्वाद दे रहे हैं, कौन सी ब्लेसिंग आ रही है माता की आपके पास। जॉय <laughs> जॉय आ रहा है। क्यों? क्योंकि क्योंकि ये स्टार का कार्ड आया और ये नाइन ऑफ कप्स का कार्ड आया, ठीक है, कि इच्छा की पूर्ति होगी तो डेफिनेटली जॉय आएगा, झूमने का मन करेगा, नाचने का मन करेगा, ठीक है। और कहीं ना कहीं मैं एक बात बताऊं गाइस, मुझे ऐसा लगता है कि आप में ये शौक़ है, आपको ये अच्छा लगता है डांस करना, नृत्य करना। मैं ये नहीं कहती कि कोई फिल्मी गानों पर ही करना ना, कभी-कभी होता है ऐसे ही झूमने का मन करता है गाइस। तो अगर ऐसा दिल आता है ना तो किया करो, किया करो, ये आपके लिए बहुत अच्छा है। ये आप में एक पॉजिटिविटी लेकर आएगा, एक पॉजिटिव ऑरा आपका बनाएगा, जहाँ पर आपका मन प्रसन्न रहेगा, आप अच्छा सोचोगे, अच्छा महसूस करोगे तो वो मैनिफेस्ट भी होगा। तो कहीं ना कहीं कहते हैं ना, कड़ियाँ आपकी तरफ जुड़ती हुई और आपकी पॉजिटिविटी को और बढ़ाने में आपकी मदद कर रही है। एक खुशियों का चुंबक आपको मैं कहती हूँ ना, तो ये जॉय जो है, ये मन में जो चंचलता आ रही है ना, ये आपको वही चुंबक और कहते हैं ना प्रभावी बनाने में काम कर रही है। मतलब यहाँ पर डेस्टिनी जो है ना बहाने दे रही है आपको खुशियों को अपनी ओर लेकर आने का।
अपनी विश की पूर्ति करने का, अपनी इच्छा की पूर्ति करने का, मैनिफेस्ट करने का। यहाँ पर ये कार्ड क्या कहता है? मैनिफेस्टेशन का कार्ड कहता है। और ये अपने आप में बहुत पावरफुल एनर्जी है गाइस। डेथ वाले मोमेंट के बाद में ये कार्ड आ जाना अपने आप में बहुत कह सकते हैं गाइस कि बिल्कुल एक सिचुएशन को बिल्कुल बदल देना, बिल्कुल बदल देना, एक खुशी ले आना। मैं आपको एक बात बताऊं गाइस कि आप पर यूनिवर्स की बहुत मेहर है। यहाँ पर ये देखो, ये अनंत काल की ब्लेसिंग कहता है ना, वो है कि अगर भुगता भी है ना, लेकिन फिर भी उसकी तकलीफ अगर नहीं है, अगर वो किसी और लोगों की मदद में वो एनर्जी जाती है, मतलब कहने का मतलब ये है कि भले आपने काफ़ी भुगता होगा, ठीक है, लेकिन अगर आपका भुगतना और लोगों के लिए भलाई का काम कर रहा है, वो सबक आपका और लोगों के लिए भलाई का काम कर रहा है ना, आपको आपकी एनर्जी ऐसी है कि आपको वो तकलीफ में नहीं जाएगी बात। आपको लगे कि कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मतलब ये वर्ड कहना गाइस बहुत मुश्किल होता है, लेकिन हमारे कुछ व्यूअर्स जो है ना वो बिल्कुल ऐसे हैं, औरों के सुख में सुख देखना ये बहुत कम लोग होते हैं। जैसा बताया ना कि आप में बहुत दयालु भाव है, करुणा भाव है, आंसू पोंछना लोगों के, हम्म, बहुत अच्छे काम करते हो गाइस आप, बहुत अच्छे। और आप में एक पॉजिटिव एनर्जी इतनी है कि आप हील करते हो लोगों को अपनी एनर्जी से, एनर्जी से ओनली। हम्म, होता है कई बार पता नहीं होता, हमें ही पता नहीं होता हम हमें कौन सी एनर्जी और कितनी प्रभावी एनर्जी है। और आपका इंट्यूशन, मैं सच कहूँ ना, बहुत प्रबल है। अगर आप नोटिस करो तो आपको पता चल जाएगा। इस ये देखो नवरात्रा में गाइस आप में आपकी एनर्जी, एनर्जी जो है ना वो बहुत पावरफुल रहने वाली है गाइस, बहुत पावरफुल रहने वाली है। आपका यूनिवर्स के साथ कनेक्शन और ज़्यादा अच्छा होगा। अगर आप मेडिटेशन करते हो तो देखना आप में कितने अच्छे बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। या फिर आपकी ये अगर स्पिरिचुअल जर्नी में हो ना आप, तो देखना आपके चक्रास में बैलेंस होते हुए आपको नज़र आएगा। मुझे ऐसा लगता है कि कुछ व्यूअर्स की एनर्जी जो है ना हार्ट चक्र तक पहुंचेगी। आपका हार्ट चक्र जो है ना ये ओपन होते हुए मुझे नजर आ रहा है। ये कार्ड देखो मुझे हार्ट चक्र के बारे में बता रहा है, पता नहीं क्यों, लेकिन बाकायदा गाइस मेरी खुद की इंट्यूशन भी मुझे यही कह रही है कि किसी बच्चे का हार्ट चक्र जो है ना वो ओपन हो रहा है। आप में एक रोशनी आ रही है गाइस, आपके चेहरे से आपको अंदाजा हो जाएगा कि कुछ बदलाव तो भाई मेरी लाइफ में आ रहे हैं या आने वाले हैं, है ना, वो चीज़।
क्योंकि यहाँ पर ग्रीन ग्रीन का नज़र आना, और सच कहूँ ना गाइस कि एनर्जी का हार्ट चक्र तक आना बहुत ज़रूरी होता है। यहाँ तक कि मुश्किल होता है एनर्जी का बैलेंस करना, फिर तो कुछ भी नहीं, फिर तो बहुत आसान है। हम्म? हो सकता है कि आपको सपने में ब्राउन कलर का डॉगी या फिर शिवलिंग के दर्शन होते होंगे, मे बी ये भी हो सकता है, या कोई भगवान के दर्शन होते होंगे, या चंद्रमा के दर्शन होते होंगे। मतलब कुछ तो विशेष आपको दिखते हैं। वो आपको यही कह रहे हैं कि आप एक स्पिरिचुअल जर्नी में हो, आपको मेडिटेशन करने की ज़रूरत है, या कहीं ना कहीं खुद को एकांत में थोड़ी देर के लिए बैठाने की ज़रूरत है गाइस। आपको ज़्यादा कहते हैं ना, उतनी मेहनत की आवश्यकता ही नहीं है, पहले से रेडी हो आप। बस ये कहते हैं ना कि फिर से पॉलिश करना, क्योंकि इस जन्म में आने के बाद में कुछ परिस्थितियों ने परिस्थितियों ने आपकी लाइफ पर कह सकते हैं कि धुंध डाल दी है, एक कोहरे जैसा आ गया, बस उसको साफ करना है और उसके लिए मेडिटेशन करना है। और मेडिटेशन नहीं नहीं हो पा रहा है, ध्यान केंद्रित नहीं हो पा रहा है, तो थोड़ी देर के लिए अकेले में बैठ जाओ और जिनको मानते हो ना उनका स्मरण करो या उनका नाम का जप करो, ठीक है ना। अपने आप अपनी लाइफ में आप देखना कितने सकारात्मकता को अट्रैक्ट करते हो और आपकी इंट्यूशन कितनी प्रबल होती है। फिर जो मैं कह रही हूँ ना एक जस्टिस के बारे में, या कोई इच्छा की पूर्ति होने के बारे में, या कोई जॉय के बारे में, ये देखना आपको खुद महसूस हो जाएगा। आपकी लाइफ में एक नई शुरुआत डेफिनेटली हो रही है। यहाँ पर डेथ के कार्ड के पास में ये द एस ऑफ कप्स का कार्ड आया। इन्फॉर्मेशन कितनी प्रबल दी गई है आपके लिए। हम्म? बिल्कुल चिंता मत करना गाइस, जो भी परिस्थितियाँ बनी हुई है ना, वहाँ पर जस्टिस मिरेकल बिल्कुल होगा, डेफिनेटली होगा। ग्रेटिट्यूड तो दोगे ही दोगे आप मालिक को कि मालिक मेरी लाइफ में सब कुछ ठीक करने के लिए धन्यवाद, मुझे मुझमें इतनी पॉजिटिविटी भरने के लिए धन्यवाद, मेरी इच्छा की पूर्ति करने के लिए धन्यवाद, मेरी लाइफ में फिर से जॉय लेकर आने के लिए, मेरी लाइफ में फिर से खुशियाँ लेकर आने के लिए धन्यवाद, मुझे मेरे ओहदे पर फिर से बैठाने के लिए धन्यवाद, मेरे घर परिवार को फिर से अच्छा करने के लिए धन्यवाद। बहुत सारे धन्यवाद। ये खुद ब खुद मेरे मुंह से शब्द निकल रहे हैं अभी, और ये ये मुझे पता है गाइस कि ये वाकई में सत्य है किसी के लिए। आपकी लाइफ से ये लड़ाई झगड़े बहसबाजी है ना, सब जाने वाले हैं। बिल्कुल भी चिंता मत करना, माँ दुर्गा का बहुत आशीर्वाद है। ये नवरात्र आपके लिए इतने बदलाव लेकर आएंगे। हम्म? गॉसिप बहुत होने वाली है <laughs> होने दो, अच्छा है। गॉसिप उन्हीं की होती है जिनकी लाइफ में वो लोग कुछ अच्छा कर रहे होते हैं या फिर कुछ और लोगों से अलग कर रहे होते हैं।
ठीक है, अब गॉसिप कैसे होगी कि शायद एक समय में आपके घर की परिस्थितियों पर लोगों ने चर्चाएं बहुत की, जो बुरी परिस्थितियां बनी हुई थी, जो डेथ वाला मोमेंट बताता है कि लड़ाई झगड़े बहुत हुए थे, ठीक है, या फिर आ, आपके काम में अचानक से लॉस का होना, तो कुछ ना कुछ परिस्थितियाँ आपकी लाइफ की ऐसी बनी थी जहाँ पर लोगों ने एक कहता है ना कि तमाशा वाली बात जो बहुत देखा है और उसके बारे में चर्चाएं कर करके एक बार कहता है ना कि दिमाग को बहुत ख़राब करना या फिर उलझाना दिमाग को। लेकिन अब जो आपकी लाइफ में जो सुधार देखने को मिलेंगे ना, ये उनको अचंभित करने वाले हैं कि कहाँ थोड़े टाइम पहले, कुछ महीनों पहले इनकी लाइफ में ऐसी परिस्थितियाँ बनी हुई थी और कहाँ ये परिस्थितियाँ बिल्कुल चेंज हो रही है। जैसा बताया ना कि कुछ लोग जो सर्टिफिकेट देकर जा रहे थे कि आप तो गलत हो, आप तो ऐसे हो, आपको तो कुछ करना नहीं आता, या जो कुछ भी आपने अपने बारे में बुरा सोचा था, बुरा सॉरी आपके बारे में जो बुरा सुना था ना, उसके बिल्कुल विपरीत आपको सुनने को मिलेगा, अच्छा आपके लिए सुनने को मिलेगा। तब आप ग्रेटिट्यूड दोगे मालिक को कि ये क्या बदलाव किया मेरी लाइफ में, मैंने तो कुछ भी नहीं किया, मैं तो वहीं पर बैठी थी, वहीं पर बैठा था, मैंने बस प्रे की, मैंने बस मैनिफेस्ट किया कि मेरी कोई इच्छा पूरी हो जाए, मेरा काम बन जाए, मैं कुछ अपनी लाइफ में करना चाहता हूँ, करना चाहती हूँ, अपने पैरों पर खड़ी हो जाऊँ, या फिर मेरे लिए कोई फाइनेंशियल सोर्स आप उपलब्ध करवा लो, मैं अच्छे काम भी कर लूँ, ठीक है, और अपनी जीविकोपार्जन भी कर लूँ, मेरी मदद करो मालिक। ऐसी विश भी आपने की है, वो विश पूरी हो रही है, मैं कैसे बताऊँ। <laughs> अब इसकी गॉसिप होगी, होने दो, होने दो। अपने को ना तो अच्छी गॉसिप का अपने पर फ़र्क पड़ना है और ना बुरी गॉसिप का, अपने कोई इफेक्ट नहीं पड़ना है अपने पर, ठीक है। मिरेकल <laughs> मिरेकल बिल्कुल ये होगा, ये होगा। इंट्यूशन कह रही है, मुझे ऐसा लगता है, दिल कह रहा है कोई इच्छा पूरी होने वाली है या कुछ मेरी लाइफ में अच्छा होने वाला है, कुछ साइन मिल रहे हैं, है ना। अब उनको मतलब उनका अर्थ नहीं पता है, जितना मुझे समझ में आ रहा है ना उनका अर्थ नहीं पता है, लेकिन कहीं ना कहीं जैसे वो साइन दिखते हैं ना तो मन में एक खुशी आ रही है कि कुछ डेफिनेटली मेरी लाइफ में हो रहा है, या कुछ मुझे ऐसा लगता है जैसे ये कार्ड के साथ में ये कार्ड आना कि कुछ अलग आभास होना, ऐसे आभास होना, ऐसे अनुभव होना जो केवल आप ही के साथ होते हैं। जहाँ आप के कुछ और लोगों के साथ बैठे हुए होते हैं ना, तब वो चीज़ या वो परिस्थिति नहीं बनती है, लेकिन जैसे ही आप अकेले होते हो ना तो कुछ अलग आभास जो आपको यूनिवर्स के साथ कनेक्शन में दिखते हैं वो सिर्फ आपको होते हैं, और वो इसलिए होते हैं कि वो कहीं ना कहीं आपको संभाला जाता है, आपको ये बताया जाता है कि आपकी लाइफ में एक मिरेकल होगा, कोई कुछ अलग स्पेशल होता है आपके साथ, वो किसी को नहीं बताना, ठीक है, वो किसी को नहीं बताना, वो अपने तक रखना। वो जो भी चीज़ नज़र आती है आपको या जो भी अलग सा अनुभव होता है ना, वो आपकी लाइफ में एक मिरेकल के लिए बात कर रहा है।
ठीक है? तो उसके लिए यूनिवर्स को ग्रेटिट्यूड देना, यूनिवर्स को थैंक यू कहना। जब कभी भी हमें कुछ अलग आभास होता है, अलग महसूस होता है या कोई बैठे हुए हमें एक अच्छी सी खुशबू आने लगती है ना, तब यूनिवर्स को ग्रेटिट्यूड देना। ये बहुत से लोगों के साथ हो रहा है कि बैठे हुए हैं और सिर्फ हमें ही कोई अच्छी खुशबू आ रही है और किसी को नहीं आ रही है, तो तब हमारे पास कोई एंजल होते हैं, हमें सपोर्ट कर रहे होते हैं, हमें संभाल रहे होते हैं ना, तब ये चीज़ होती है। या हमें वो कोई मैसेज दे रहे होते हैं कि भाई आपके साथ कोई मिरेकल होने वाला है या आपका कोई सपना पूरा होने वाला है, तब होता है। तब ग्रैटिट्यूड देना उनको, धन्यवाद करना, ठीक है, कि मेरी विश को पूरा करने के लिए, मेरी लाइफ में मिरेकल करने के लिए, या आप मेरे साथ मुझे गाइड कर रहे हो ना, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और I love you so much, ठीक है ना। दोनों ही चीज़ें कहना, हम प्यार करते हैं उनसे क्योंकि वो मालिक है हमारे, है ना जी। आइसोलेशन, इससे बाहर आ जाओगे गाइस, ये तो आपकी लाइफ में कोई इफेक्ट ही नहीं करने वाला, क्योंकि अब जॉय में आ गए हो, अब तो नृत्य करोगे, अब खुशी से झूमोगे, तो ये कोई महत्व नहीं रखेगा अब आपकी लाइफ में। और देखना आगे चलकर, जैसा मैंने कहा ना, आप में वो एनर्जी है हील करने वाली, तो आप और लोगों को भी बंद कैद में जो है ना रहने नहीं दोगे। ये आप फ्रीडम चाहते हो ना अपनी लाइफ में, ये और लोगों के लिए भी आप ऐसे ही काम करने वाले हो गाइस। बहुत मतलब अच्छे काम आप बहुत करोगे गाइस। आपके लिखा हुआ और जो किस्मत वाले बंदे होते हैं ना, सौभाग्यशाली बच्चे होते हैं ना मालिक के, उनकी लाइफ में अच्छे काम वो करते हैं, ठीक है ना। और उसके लिए धन्यवाद करना मालिक को कि हमें ज़रिया बनाने के लिए और हमारी किस्मत में ये लिखने के लिए कि हम अच्छे कर्म करें, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है ना। सोलमेट, अगर आप सोलमेट जर्नी में हो तो डेफिनेटली आप अपने, ये देखो कंप्लीशन, और यहाँ पर डेथ का कार्ड आया। कोई जैसे कि ये कार्ड क्या कह रहा है कि आप अपने सोलमेट से कब मिलोगे, कि एक अगर डेथ वाली डेथ वाली सिचुएशन आपकी लाइफ में आ गई है, कोई कंप्लीशन आपकी लाइफ में आ गया है ना, तो उसके बाद में ही आपकी लाइफ में ये मिरेकल होगा, आपकी एनर्जी जो है वो डेवलप होगी और आप अपने ट्विन फ्लेम से या सोलमेट से मिलोगे। तो इस रीडिंग में जो भी पॉजिटिव एनर्जी आई है उसको एक्सेप्ट करना, क्लेम करना, यूनिवर्स से यही प्रे करना कि मालिक हमारी इच्छा की पूर्ति हो, हमारी ख्वाहिश पूरी हो, हमारी लाइफ में मिरेकल हो, हमें मान सम्मान मिले, जस्टिस हो और आपका प्यार और आपका आशीर्वाद हम पर अनंत काल तक बना रहे, ठीक है ना जी। तो गाइस ये रही आज की रीडिंग, आई होप आपको पसंद आई है। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को कमेंट लाइक शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।